तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए IRB infrastructure developers limited का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। जानेंगे इस video me hum इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल को और video के अंत में हम ये डिस्कस करेंगे कि हमें इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। और इस कंपनी के लिए हमें video बनाने के लिए प्रमोद जी ने कमेंट किया था दोस्तों। तो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से video बना सकें। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। कंपनी का सितंबर 2022 का फ्रेश क्वार्टरली रिजल्ट थोड़ा सा नेगेटिव आया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो कंपनी जो है रेवेन्यू पे साढ़े आठ परसेंट का लॉस पे है year on year. Net income पे कंपनी को प्रॉफिट हुआ है एक सौ एक परसेंट का, एक सौ बीस परसेंट कंपनी प्रॉफिट में है नेट प्रॉफिट मार्जिन पे। लेकिन कंपनी का ऑपरेटिंग इनकम यहाँ पे साढ़े चौदह परसेंट और यहाँ पे जो है कंपनी कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू पे लगभग सोलह परसेंट के आसपास जो है इस साल में लॉस हुआ है कंपनी को। कंपनी के ऊपर एक अपडेट्स भी आया हुआ है, एक न्यूज़ आया हुआ है, तो हम उस पर भी बात करेंगे। तो यहाँ पे जान लेते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हो कंपनी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करता है और इसका टोटल आप मार्केट कैप देख सकते हो अठारह हज़ार छः सौ करोड़ के आसपास कंपनी का जो है इस वक्त मार्केट कैप है। और करंट शेयर प्राइस तीन सौ आठ रुपया है, हाईएस्ट बनाया है इस साल में, जो कि कुछ ही दिन पहले तीन सौ उनतीस रुपया बनाया था। लोएस्ट प्राइस देख सकते हो आप यहाँ पे एक सौ अस्सी रुपये के आसपास इसका लोएस्ट प्राइस रहा इस साल में। लेकिन यहाँ पे अच्छी बात यह है कि कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर जो है एक सौ अस्सी रुपये से कंपनी जो है तीन सौ रुपये के तीन सौ रुपये क्रॉस कर चुका है। उसके बावजूद भी इसका जो वैल्यूएशन है इस वक्त बहुत अच्छा है। तो लॉन्ग टर्म के लिए आप बिल्कुल निवेश कर सकते हो। बस निवेश करने से पहले हर चीज़ प्रॉपर रिसर्च कर लेना दोस्तों, क्योंकि निवेश करने के लिए सही समय भी होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे बुक वैल्यू देखोगे, कंपनी का बुक वैल्यू दो सौ सोलह रुपये का। कंपनी आपको अच्छा खासा डिविडेंड भी देने वाला है और इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है नौ परसेंट के आसपास इसका नंबर है और साढ़े तीन परसेंट के आसपास रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर है। ये दोनों नंबर्स में थोड़ा सा और एक्सपेक्ट करता था, बट यहाँ पे कंपनी का रिजल्ट ही नेगेटिव आया हुआ है, तो ये भी चीज़ें उसके साथ में मैटर कर रहा है। फेस वैल्यू है कंपनी का दस रुपये का है। तो यहाँ पे बाकी का चीज़ें जो है दिखा देता हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सेल्स ग्रोथ, कंपनी का सेल्स ग्रोथ घट चुका है जीरो पॉइंट फोर्टीन परसेंट का, मतलब बहुत ज़्यादा घटा नहीं है, एवरेज पे चल रहा है। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी बीते तीन साल में पाँच परसेंट का है। प्रोमोटर्स का होल्डिंग जो है पचास परसेंट का होल्डिंग प्लेज है, कंपनी का गिरवी रखा हुआ है। और यहाँ पे डिविडेंड जो है कम है थोड़ा सा, eight point thirteen percent dividend का जो पे आउट है। यहाँ पे कंपनी का अगर प्रोमोटर्स का होल्डिंग देखा जाए तो यहाँ पे तीन साल में तेईस परसेंट के आसपास प्रोमोटर्स ने अपना होल्डिंग्स जो है बेचा है। इस कंपनी का अगर सितंबर 2022 का क्वार्टरली रिजल्ट देखा जाए तो यहाँ पे एक्सपेंस हुआ है कंपनी को 702 करोड़ का और सेल हुआ है तेरह सौ तिरालीस करोड़ का। Six forty one crore company operating profit में प्रॉफिट में है, ठीक है। तो दोनों में कंफ्यूज मत हो जाइए। वहाँ पे आप देख रहे थे रेड रेड था, यहाँ पे प्रॉफिट जो है यही चीज़ें है। मतलब इससे पहले क्वार्टर में एक हज़ार सत्ताईस करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हुआ था, बट यहाँ पे छः सौ इकतालीस करोड़ कंपनी का प्रॉफिट हुआ है, तो प्रॉफिट घट चुका है। क्वार्टर एंड क्वार्टर अगर नेट प्रॉफिट देखा जाए तो 363 करोड़ से कंपनी ओनली 85 करोड़ पे जो है प्रॉफिट में आ चुका है। तो आप फिर से बता तो आप कंफ्यूज मत हो जाना, ऐसा मत समझना कि कंपनी लॉस पे है। लॉस नहीं है बिल्कुल, पिछले साल के मुकाबले में कंपनी का जो प्रॉफिट है वो घट चुका है, बट अभी भी कंपनी प्रॉफिट में है। 83 करोड़ कंपनी को, सॉरी 85 करोड़ इस क्वार्टर में कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। ईयर ऑन ईयर अगर देखा जाए तो इस साल में आप देख सकते हो तीन हज़ार eighty nine, three thousand eighty nine crore का कंपनी का एक्सपेंस हुआ है और five thousand nine hundred eighty crore का कंपनी को जो है सेल हुआ है। तो कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर अच्छा है, मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको, देख सकते हो पच्चीस सौ पचहत्तर से कंपनी लगभग उनतीस सौ करोड़ जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में प्रॉफिट में आ चुका है इस साल में। और नेट प्रॉफिट देख सकते हो company year on year three sixty one से सिक्स नाइन्टी सिक्स करोड़ कंपनी जो है प्रॉफिट में है इस साल में। तो year on year no doubt long term के लिए अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो बिल्कुल निवेश कर सकते हैं। कंपनी का फंडामेंटली जो प्रॉफिट है बहुत अच्छा है, बस फंडामेंटल थोड़ा सा इस क्वार्टर में जो रिजल्ट आया हुआ है थोड़ा सा नेगेटिव आने के कारण थोड़ा सा गड़बड़ा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो सेल्स ग्रोथ घट चुका है, कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ भी लगभग घटा है। इस साल में प्रॉफिट ग्रोथ ठीक ठाक है 147% का, सी ए जी आर ठीक ठाक है और रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर्स भी थोड़ा सा और होना चाहिए था तो अच्छा रहता। यहाँ पे अगर प्रोमोटर्स की होल्डिंग्स की बात किया जाए तो यहाँ पे एक ज़माने में इसका होल्डिंग जो है 58% के आसपास हुआ करता था, बट आज जो है इसका होल्डिंग 34% का है। तो इसमें टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि अगर इसने अपना होल्डिंग्स घटाया है तो <clears throat> फॉरेन इन्वेस्टर ने बहुत अच्छा खासा स्टेक बाय किया इस कंपनी में, ठीक है। तो प्रोमोटर्स की होल्डिंग्स घटाने की यहाँ पे कोई ये नहीं है, क्योंकि एफ I और डी I S का भर भर के कंपनी पे निवेश है। और यहाँ पे अच्छी बात यह है कि गवर्नमेंट भी इस कंपनी में zero point zero one percent का सितंबर, सितंबर के क्वार्टर के अपडेट में जो है स्टेक बाय किया है। और यहाँ पे कुल मिला के पब्लिक का होल्डिंग है ten point thirty four percent, मतलब पब्लिक को कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। यहाँ पे पब्लिक का होल्डिंग अच्छा खासा है और जितना ही पब्लिक का होल्डिंग कम रहेगा इन्वेस्टर के लिए उतना ही अच्छी बात यहाँ पे माना जाता है। तो कुल मिला के सब कुछ ठीक ठाक दोस्तों नज़र आ रहा है। अभी अगर देखा जाए तो एक बार हम इस कंपनी का चार्ट पैटर्न को भी एनालाइज कर लेते हैं। तो चार्ट पैटर्न से पहले मैं आपको बता दूं, इस कंपनी का जो है यहाँ पे शेयर स्प्लिट हो रहा है, तो यहाँ पे एक के बदले कंपनी ने 10 शेयर देने का अनाउंस कर दिया है वेडनेसडे को। और ये 28 जनवरी से पहले जो भी इसका न्यूज़ डिटेल्स मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ पे कंपनी ने स्प्लिट इशू किया है बोनस, एक के बदले इस निवेशकों को मिलेंगे 10 शेयर। तो इस कंपनी का max to max chart pattern देखा जाए तो ऑल टाइम हाई के आसपास है। ये शेयर जो है लगभग तीन सौ रुपये के आसपास इसका ऑल टाइम हाई है।
यहाँ पे 2010 में कंपनी बनाया था लगभग तीन सौ रुपये के आसपास, उसके बाद नीचे गिरा, फिर से बनाया तीन सौ के आसपास 2016 के आस 2016 के समय सॉरी, उसके बाद फिर से गिरा। ये तो कोरोना के टाइम पे गिरा था, ये आपका सत्तर रुपये के आसपास आ चुका था। तो इस तरह से किसी ना किसी कारण से कंपनी का शेयर प्राइस जो है अप डाउन हुआ है बहुत ज़्यादा। और यहाँ पे इस वक्त कंपनी जो है बहुत हाई प्राइस, बहुत महंगे वैल्यूएशन पे है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म के लिए थोड़ा सा सोच समझ के निवेश कीजिए। तुरंत भी अगर निवेश करना चाहते हैं तो एक छोटा सा करेक्शन का वेट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे करेक्शन होने की चांसेस ज़्यादा है। और ये जो है सबसे ऊपरी स्तर पे है, तो यहाँ पे आपको कम से कम निवेश करना चाहिए। कभी भी कंपनी जब शेयर प्राइस सस्ता रहता है तभी निवेश किया जा सकता है। यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी का निवेश करने का समय नहीं है। यहाँ पे इस वक्त थोड़ा सा आपको वेट करना चाहिए कंपनी के बारे में, और कोई अगर न्यूज़ आ जाता है तो यहाँ पे हो सकता है थोड़ा सा करेक्शन हो जाए। तो ये लॉन्ग टर्म का POINT OF VIEW है। मैक्स फाइव ईयर में कंपनी ने आपको बाईस परसेंट का रिटर्न दिया है। नो डाउट कोरोना के टाइम पे कंपनी जिस तरह से गिरा था, मार्केट के डायरेक्शन के हिसाब से कंपनी ने उतना पूरा रिकवर कर चुका है, तो यहाँ पे अच्छा है। छः महीने का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो लगभग 55% का शानदार रिटर्न दे चुका है। छः महीना पहले इसका शेयर प्राइस दो सौ रुपये के आसपास हुआ करता था, दो सौ का शेयर आज तीन सौ, लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास भी जा चुका था ये शेयर। तो अभी ये करेक्शन जोन पे है, छोटा मोटा करेक्शन करके अगर कंपनी ऊपर जाता है तो यहाँ पे फिर से एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल सकता है रिटेल इन्वेस्टर को। वन मंथ के चार्ट पैटर्न देखा जाए तो लगभग आठ परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है। तो यहाँ पे इस हाई को क्रॉस करके अगर ऊपर जाता है तो डेफिनेटली ये कंपनी जो है आने वाले दिनों में बहुत तेज़ भागने की चांसेस है। मैक्स फाइव डे का चार्ट पैटर्न देखा जाए तो यहाँ पे छः परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है। आज के दिन कंपनी जो है अच्छा खासा एक करेक्शन कर चुका है, तो यहाँ पे इस करेक्शन का आपको वेट करना है। अगर और भी थोड़ा सा गिरता है तो आपको यहाँ पे और भी सस्ता प्राइस में ये मिल सकता है, ठीक है। तो ये थी हमारा POINT OF VIEW इस कंपनी को लेके। आपका क्या POINT OF VIEW है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। video अच्छा लगे एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले video में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी video को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।